नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? लक्ष्मीकांत की पार्ट 76 वीडियो में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट के बारे में। देखिए चैप्टर 17 शुरू हो चुका है लक्ष्मीकांत का, प्रेसिडेंट की यहाँ पे शुरुआत कर रहे हैं, जल्दी से इसको खत्म करेंगे। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आई होप आपने ये किताब खरीद ली हो और किताब को खरीद के मेरे साथ पढ़ रहे हो। वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए। मेरी वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। और भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट, कोई इंपॉर्टेंट वीडियो अगर मैं यूट्यूब में ऐड करता हूं तो उसको टेलीग्राम में अपडेट करता हूं। साथ साथ मेरे साथ जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, दोनों को लिंक नीचे दे रखे हैं। और मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल मेंबर भी बन सकते हैं। अब सबसे पहले बात की जाए कि भैया union executive, president union executive का पार्ट है। यूनियन एग्जीक्यूटिव मतलब सेंट्रल लेवल पे जो एग्जीक्यूटिव होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको बोलते हो। तो उस मेन यूनियन एग्जीक्यूटिव में आता कौन कौन है? तो यूनियन एग्जीक्यूटिव में सबसे मेन पर्सन है प्रेसिडेंट, फिर आते हैं आपके वाइस प्रेसिडेंट, फिर आते हैं आपके प्राइम मिनिस्टर, फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है, और फिर अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। आप बोलोगे सर कैबिनेट क्या होता है? तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में सारे मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है ना। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एक छोटी सी बॉडी, मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का एक सब सेक्शन मान लीजिए, छोटी सी बॉडी जिसमें सबसे ताकतवर मिनिस्टर्स होते हैं सेंटर के, जिनके पास सबसे ताकतवर पोर्टफोलियोज है, जैसे डिफेंस का पोर्टफोलियो, एक्सटर्नल अफेयर्स का portfolio, road transport and highways का पोर्टफोलियो, फाइनेंस मिनिस्ट्री का पोर्टफोलियो, होम मिनिस्ट्री का पोर्टफोलियो। तो इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो वाली जो बॉडी होती है उसको बोलते हैं कैबिनेट। कैबिनेट बहुत ताकतवर होता है। <clears throat> और फिर आप डेप्यूटी मिनिस्टर्स को मिला लो, minister of state independent charge को मिला लो, तो ओवरऑल मिलके क्या बन जाएगा? Council of ministers. यहां पे भैया नॉमिनल और रियल एग्जीक्यूटिव की भी बात आती है। अभी आप देखो जो प्रेसिडेंट है और वाइस प्रेसिडेंट है ये नॉमिनल एग्जीक्यूटिव है, नाम के एग्जीक्यूटिव है। तो भले president is the first citizen of India, but सारी की सारी ताकत किसके पास होती है? Council of minister headed by prime minister के पास। तो प्रेसिडेंट इंडिया में क्या हो गए? Nominal executive. रियल एग्जीक्यूटिव कौन है? Council of ministers headed by prime minister. Attorney general of India, ये भी एग्जीक्यूटिव का पार्ट है, ये फर्स्ट लॉ ऑफिसर हैं देश के। अटॉर्नी जनरल पे जब हम पहुंचेंगे तब इनके बारे में बात करेंगे। तो article 52 to 78 in part 5 of the constitution deals with the union executive. Union executive में president, vice president, prime minister, council of ministers and attorney general of India, ये हमने देख लिया। और president is the head of the Indian state, मतलब कि ये भैया सबसे पहले नागरिक हैं इंडिया के, फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया है। ये इंडिया की यूनिटी, इंटीग्रिटी, सॉलिडारिटी के सिंबल हैं। अभी ये इंडिया की यूनिटी, इंटीग्रिटी और सॉलिडारिटी के सिंबल कैसे हैं ये मैं आपको आगे बताऊंगा।
प्रेसिडेंट की जो सबसे खास बात होती है, पार्लियामेंट कोई भी नियम कानून बनाए और पार्लियामेंट के भी पार्ट होते हैं प्रेसिडेंट। अगर आपसे बोला जाए ना कि पार्लियामेंट में क्या क्या आता है, तो आप बोलोगे लोकसभा आता है, आप बोलोगे राज्यसभा आता है, आप बोलोगे प्रेसिडेंट आता है। तो parliament comprises Lok Sabha plus Rajya Sabha plus president. लेकिन प्रेसिडेंट किसी भी हाउस के सिटिंग मेंबर नहीं है, ना वो लोकसभा के सिटिंग मेंबर है, ना वो राज्यसभा के सिटिंग मेंबर है। तो कोई बिल अगर पार्लियामेंट से पास होता है, यानी लोकसभा राज्यसभा से पास होता है, उसके बाद उस पर प्रेसिडेंट की सिग्नेचर चाहिए उसको एक एक्ट बनाने के लिए, उसको एक नियम बनाने के लिए। अगर प्रेसिडेंट ने सिग्नेचर नहीं दिया तो इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो लोकसभा से पास हुआ है, राज्यसभा से पास हुआ है, उसका कोई मतलब नहीं है। तो भैया सबसे पहले बात करते हैं इलेक्शन ऑफ द प्रेसिडेंट की। प्रेसिडेंट को देश के लोग डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते हैं, उनको एक इलेक्टोरल कॉलेज के थ्रू चुना जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, क्या मेरे और आपके जैसे लोग जाके प्रेसिडेंट के वोट में वोटिंग डालेंगे? नहीं डालेंगे। हम लोगों ने जिन मेंबर्स को चुना है, चाहे वो लोकसभा के मेंबर्स हो, चाहे वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स हो, वो लोग प्रेसिडेंट को चुनते हैं। तो देखते हैं भाई प्रेसिडेंट को कौन कौन चुनता है। प्रेसिडेंट को चुनते हैं the elected members of both the house of parliament, यानी लोकसभा के इलेक्टेड मेंबर्स, राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर्स चुनेंगे आपके प्रेसिडेंट को। ध्यान दीजिएगा, इलेक्टेड मेंबर्स यानी कि वो जो 12 मेंबर्स जो कि नॉमिनेट होते हैं राज्यसभा में, वो नहीं चुनेंगे प्रेसिडेंट को। फिर दूसरे नंबर पे कौन आता है? The elected members of the legislative assemblies of the state. तो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबलीज के इलेक्टेड मेंबर्स चुनेंगे। अभी स्टेट में एक मेंबर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का नॉमिनेट होता है, वो नहीं चुनेगा, ठीक है। और elected members of the legislative assemblies of the union territory of Delhi and Puducherry, यानी दिल्ली और पुदुचेरी की जो यूनियन टेरिटरीज है उसके इलेक्टेड मेंबर्स प्रेसिडेंट को चुनेंगे, ठीक है। ये चीज क्लियर हो गई। अभी यहां पे जब दिल्ली और पुदुचेरी की बात आई तो ये जो दिल्ली और पुदुचेरी वाला क्लॉज है इसको किसके थ्रू जोड़ा गया था? Seventieth constitutional amendment act of 1992। तो दिल्ली और पुदुचेरी के इलेक्टेड मेंबर्स वोट डाल रहे हैं, ये किसके थ्रू जोड़ा गया मैंने आपको बता दिया। तो भाई इससे हमको पता क्या चला कि elected members of both the house of parliament Lok Sabha, Rajya Sabha, elected members of legislative assembly, ध्यान रखिए यहाँ काउंसिल नहीं है, लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर्स और यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली और पुदुचेरी की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके इलेक्टेड मेंबर्स वोट डालेंगे किसके? प्रेसिडेंट के चुनाव में। तो वोट कौन कौन नहीं डालेगा? तो both the houses of parliament, यानी कि लोकसभा में जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, राज्यसभा में जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं, वो लोग प्रेसिडेंट के चुनाव में वोट नहीं डालेंगे। अभी ये कितने हैं ये आगे बताऊंगा। फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के नॉमिनेटेड मेंबर्स वोट नहीं डालेंगे प्रेसिडेंट के चुनाव में। अगर किसी स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल है, जैसे फॉर एग्जांपल उत्तर प्रदेश में लेजिस्लेटिव काउंसिल है, तो उत्तर प्रदेश की स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल और देश के वो हर स्टेट जहां पे स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल है वहां के जो मेंबर्स हैं, चाहे वो इलेक्टेड हो चाहे वो नॉमिनेटेड हो, वो वोट नहीं डालेंगे प्रेसिडेंट के चुनाव में।
और दिल्ली और पुदुचेरी की जो यूनियन टेरिटरी है उसके जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं वो भी वोट नहीं डालेंगे प्रेसिडेंट के चुनाव में, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि भैया मान लीजिए किसी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व कर दिया गया, अभी वहां पे फ्रेश इलेक्शंस होने, बट वहां पे फ्रेश इलेक्शंस होने से पहले प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो जाते हैं। तो भाई ऑब्वियस सी बात है, अगर एक लेजिस्लेटिव असेंबली डिसॉल्व हो गई, यानी कल की डेट में मान लीजिए कि प्रेसिडेंट रूल लग गया राजस्थान में और प्रेसिडेंट रूल को पार्लियामेंट ने अप्रूवल दे दिया और फिर राजस्थान की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को बर्खास्त कर दिया गया। अभी राजस्थान की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस होने हैं, उनके एमएलए को अभी चुनना है और इसी समय में, इसी समय में प्रेसिडेंट के चुनाव हो जाते हैं। तो वो जो पहले के एमएलए थे ना राजस्थान स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के, वो प्रेसिडेंट के चुनाव में वोट नहीं डालेंगे। अगर नए चुन के आगे होते तो वो वोट डालते, पहले वाले वोट डालने के एलिजिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि उन्हें बर्खास्त कर दिया गया है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली राजस्थान की यहाँ पे डिसॉल्व हो चुकी है। मैं बस आपको एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं कि भैया संविधान ने इस बात के प्रॉपर अरेंजमेंट्स किए हैं कि देश के जितने भी यूनिट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स, जैसे कि हमारे स्टेट्स, इन स्टेट्स को भी पूरा मौका मिला, मिले कि वो प्रेसिडेंट के चुनाव में वोट डालें। आप देखो कि प्रेसिडेंट के चुनाव में वोट कौन-कौन डाल रहा है, लोकसभा राज्यसभा के मेंबर्स डाल रहे हैं, स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के मेंबर भी वोट डाल रहे हैं। क्यों डाल रहे हैं? ताकि पूरे देश को एक रिप्रेजेंटेशन दिया जाए हमारे प्रेसिडेंट को चुनने में। और जब पूरे देश को आप रिप्रेजेंटेशन दे रहे हो हमारे प्रेसिडेंट को चुनने में, तो एक साइंटिफिक फॉर्मूला लेके आना पड़ेगा जिस हिसाब से चुनाव होगा। हैफजर्ड वे में आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो जिस फॉर्मूले से भी चुनाव होंगे प्रेसिडेंट के, वहां पे जो सेंटर पे लोकसभा राज्यसभा के एमपी हैं उनको जितनी इंपॉर्टेंस दी जा रही है, उतने ही स्टेट लेवल पे जो एमएलए हैं उनको भी इंपॉर्टेंस मिलनी चाहिए। अभी इस इंपॉर्टेंस में पहली चीज निकल के क्या आती है, ये वाली फर्स्ट, सॉरी इधर पढ़िए इसको। Every elected member of the legislative assembly of a state shall have as many votes as there are multiples of 1000 in the quotient divided by obtained by dividing the number of the population of the state by the total number of elected members of the assembly. मैं बताता हूं ये क्या है। यूपी की बात कर लेते हैं। यूपी में मान लीजिए जितने भी वोटर्स हैं, से एक्स करोड़ वोटर्स हैं, ठीक है ना, X crore voters divided by total number of elected members of the state legislative assembly. तो भैया उत्तर प्रदेश की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो हैं 403। तो मान लीजिए यूपी की पॉपुलेशन समसम लमसम एक्स करोड़ और नीचे 403, और इसको आप किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, इंटू वन बाई थाउजेंड, ठीक है। तो पॉपुलेशन ऑफ यूपी स्टेट मैं मान लेता हूं 25 करोड़, ठीक है, मैं सिर्फ एक फिगर मान रहा हूं, मुझे पता नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि यहां पे जो भी पॉपुलेशंस आपको यहां पे लिखा है ना, ये जो शब्द है पॉपुलेशन, ये शब्द पॉपुलेशन यहां पे क्या डिनोट करता है? ये अभी लेटेस्ट पॉपुलेशन को डिनोट नहीं करता है। Eighty fourth constitutional amendment act of 2001, आप लक्ष्मीकांत के नोट्स एंड रेफरेंसेस में देख सकते हैं, वहां पे यह बताया गया है कि ये जो पॉपुलेशन नाम का शब्द है यहां पे, ये वो पॉपुलेशन है जो 1971 के सेंसस के थ्रू ली गई थी। तो 1971 के सेंसस वाली पॉपुलेशन है ये, ओके, अभी की सेंसस 2011 के सेंसस वाली पॉपुलेशन नहीं है। तो 1971 के सेंसस वाली पॉपुलेशन के हिसाब से यहां पे कैलकुलेशन हो रहे हैं, और अगली बार भैया जो पहला सेंसस लिया जाएगा 2026 के बाद, फिर उसकी सेंसस के हिसाब से होगी, नहीं आप 2031 का जो सेंसस आएगा वहां पे फिर ये जो पॉपुलेशन फिगर्स हैं, जो ओवरऑल रिप्रेजेंटेशन फिगर्स हैं, उनको बदला जाएगा। कभी के लिए जो भी इलेक्शंस हो रहे हैं प्रेसिडेंट के, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के, आपके लोकसभा के, वो सब 1971 वाले सेंसस के हिसाब से हो रहे हैं। तो मान लीजिए कि 1971 के सेंसस के हिसाब से यूपी की पॉपुलेशन थी 25 crore, divided by number of elected members of the state legislative assembly of UP, तो कितनी हो गई 403 इंटू वन बाई थाउजेंड। तो इससे आपको एक फिगर निकल के आएगा। ये बेसिकली होगा क्या, ये होगा एक एमएलए की वोट की वैल्यू, यानी यूपी के एक एमएलए की वोट की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, इतनी निकल के आएगी। उसी तरीके से आप बाकी स्टेट्स के लिए भी इसको कैलकुलेट कर सकते हो। तो बिहार के लिए अगर आप ये नंबर कैलकुलेट करोगे तो क्या करोगे कि भैया बिहार में कितनी आबादी है, मान लीजिए 15 करोड़, बिहार के number of elected people of the state legislative assembly वो नीचे रखोगे, मुझे पता नहीं कितने, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, इंटू वन बाई थाउजेंड। तो ये हो जाएगी बिहार के एक एमएलए के वोट की वैल्यू, किस जगह पे, प्रेसिडेंट के चुनाव में। तो इस तरीके से हर स्टेट के जितने भी एमएलए हैं, एक एमएलए के वोट की वैल्यू को निकालने का तरीका मैंने आपको यहां पे बता दिया। ये तो हो गई पहली चीज। अभी दूसरा पैराग्राफ पढ़िए। Every elected member of either house of parliament shall have such number of votes as may be obtained by dividing the total number of votes assigned to the members of the legislative assemblies of the states by the total number of elected members of both the house of parliament. यहां पे क्या कहा जा रहा है, यहां पे सिंपल बात है कि देखिए भैया, हर स्टेट में आपने ये कैलकुलेट किया कि भैया एमएलए को कितने वोट मिल रहे हैं। अब वैसे तो आप यहां पे सिंपल सिंपल एक बात बोल सकते हो कि भैया यूपी में जितने भी एमएलए थे उनकी वोट की आपने जो भी मतलब वो थे ना नंबर थे उनके, जो भी जैसे एक एमएलए का कितना निकल के आया 25 करोड़, मैंने मानी है आबादी 25 करोड़, मुझे पता नहीं है कितनी है 1971 के सेंसस के हिसाब से, तो आबादी divide by number of elected members of the state legislative assembly into one by thousand, तो ये तो निकल के आ गई एक यूपी के एमएलए की वोट की वैल्यू। तो यूपी के जितने भी एमएलए हैं उनकी वोट की वैल्यू आपने जोड़ ली। उसी तरीके से बिहार के जितने एमएलए हैं उनके वोट की वैल्यू जोड़ ली। पूरे देश के जितने भी स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं जो कि प्रेसिडेंट के चुनाव में वोट डाल रहे हैं, उनके वोट की वैल्यू जोड़ ली। वो जोड़ने के बाद आपके पास एक कंसोलिडेटेड फिगर निकल के आएगा।
तो वो कंसोलिडेटेड फिगर आप लिखोगे न्यूमरेटर में। इसमें क्या लिखोगे आप, total value of votes of all MLAs of all states, ठीक है। और नीचे आप क्या लिखोगे, total number of elected members of Lok Sabha and Rajya Sabha. तो ऊपर भैया जो कंसोलिडेटेड वैल्यू थी, जितने भी एमएलएस वोटिंग डाल रहे थे प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, ऑब्वियसली बात है इलेक्टेड एमएलएस वोटिंग डाल रहे हैं, divided by elected members of Lok Sabha plus Rajya Sabha. तो ये जो वैल्यू निकल के आएगी, this will be the value of the vote of one member of parliament, चाहे वो लोकसभा का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो, चाहे वो राज्यसभा का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो। तो अब भैया एमएलएस के वोट की वैल्यू पता चल गई, ठीक है, और आपके एमपीज के वोट की वैल्यू पता चल गई। एक एमएलए की वोट की value state by state vary कर सकती है, डिपेंड करेगा कि उस स्टेट की आबादी कितनी है, ठीक है, सिंपल है। तो एक तो ये चीज हो गई कि भैया एक एमएलए के वोट की वैल्यू क्या है और एक एमपी के वोट की वैल्यू क्या है। अभी जब ये चीज आपको समझ में आ गई, उसकी अगली चीज आपको समझनी है कि भाई प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन हो रहा है, it is held in accordance with the system of proportional representation by means of single transferable vote and the voting is by secret ballot. यानी जब वोटिंग डाली जा रही होगी तो सीक्रेट बैलेट से डाली जा रही होगी, किसी को पता नहीं होगा कि कौन सा कैंडिडेट किसको वोट डाल रहा है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, देखिए प्रेसिडेंट के इलेक्शन को कुछ हद तक क्रिटिसाइज किया गया है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, आपको यहां पे पता चल रहा है कि जब आप total population divided by total elected members of the legislative assembly into one by thousand कर रहे हो, तो एक पर्सन की वोट की वैल्यू एक नहीं है, एक पर्सन की वोट की वैल्यू मल्टीपल में है, और वो एमपीज के लिए अलग है, एमएलएस के लिए अलग है। इनफैक्ट अलग अलग स्टेट के हिसाब से अलग अलग एमएलएस की वोट की वैल्यू अलग है। तो भाई एक पर्सन की जो वैल्यू है वोट की वो मल्टीपल में है, और आप बोलो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, तो इन सब चीजों के बेसिस पे इस सिंगल ट्रांसफरेबल वोट को क्रिटिसाइज किया गया। फिर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कब होता है दोस्तों, जब आपको दो या तीन सीटें भरनी हो, ठीक है। लेकिन यहां पे तो केवल एक सीट भरनी है प्रेसिडेंट की, अभी वो भी मैं आपको समझाता हूं। जब वोटिंग होगी किस तरीके से होगी ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। एक एमएलए को और एक एमपी को सबको क्या दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए दोस्तों, वैसे तो आज की डेट में जो रूलिंग पार्टी होती है वो काफी हद तक पॉलिटिक्स करके अपने हिसाब का प्रेसिडेंट ही चुनती है, बट जब प्रेसिडेंट होगा, प्रेसिडेंट का चुनाव होगा, तो भाई दो लोग तो एटलीस्ट चुनाव में खड़े होंगे, ठीक है, तीन भी खड़े हो सकते हैं, चार भी खड़े हो सकते हैं, पांच भी खड़े हो सकते हैं। तो होगा ये कि मान लीजिए पांच लोग प्रेसिडेंट के चुनाव के कंटेंडर बन के खड़े हैं, तो अगर पांच लोग प्रेसिडेंट को चुनाव लड़ रहे हैं तो क्या होगा, एक पीस ऑफ पेपर बांटा जाएगा सारे एमएलएस को, सारे एमपी को। उन पीस ऑफ पेपर में पहली चॉइस ऑफ प्रेफरेंस, दूसरी चॉइस ऑफ प्रेफरेंस, तीसरी चॉइस ऑफ प्रेफरेंस, चौथी चॉइस ऑफ प्रेफरेंस, पांचवी चॉइस ऑफ प्रेफरेंस। तो उन मेंबर से बोला जाएगा कि भैया आपकी फर्स्ट चॉइस ऑफ प्रेफरेंस कौन है प्रेसिडेंट के लिए, चूंकि पांच लोग खड़े हो रहे हैं। सेकंड चॉइस ऑफ प्रेफरेंस कौन है, थर्ड कौन है, चौथा कौन है, पांचवा कौन है। तो मतलब हर मेंबर को अपनी पांचों चॉइस ऑफ प्रेफरेंस बतानी पड़ेंगी।
ठीक है, अगर वो प्रेसिडेंट के चुनाव में अपना वोट डाल रहे हैं, पांच क्यों? क्योंकि पांच लोग कैंडिडेट के लिए खड़े हैं प्रेसिडेंट के। अगर तीन खड़े होते तो तीन चॉइस दी जाती, दो खड़े होते तो दो चॉइस दी जाती, चार खड़े होते तो चार चॉइस दी जाती, दस लोग खड़े होते प्रेसिडेंट की रेस में तो दस चॉइसें दी जाती। ठीक है, तो चॉइस दी गई। उसके बाद दोस्तों अगर किसी पर्सन को डिसाइड, मतलब ये बोलना है कि भाई ये प्रेसिडेंट का चुनाव जीत गया, तो उसके प्रेसिडेंट के चुनाव जीतने के लिए एक इलेक्टोरल कोटा है, वो इलेक्टोरल कोटा पूरा होना चाहिए। ठीक है, अब बात यह है कि मान लीजिए, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, वैसे दो ही लोग खड़े होते हैं प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए, बट मान लीजिए पांच लोग खड़े हैं। अभी पांच लोग खड़े हैं तो ऑब्वियस सी बात है पांच लोगों में वोट बटेंगे, तो ये भी हो सकता है कि भाई पांचों कैंडिडेट्स को फर्स्ट चॉइस में केवल 20-20% की रिप्रेजेंटेशन मिले। तो एक कैंडिडेट को अगर इसमें से विनर डिक्लेयर करना है तो कोटा ऑफ वोट के हिसाब से डिक्लेयर किया जाएगा। तो एक पर्सन कितना कोटा जीत रहा है वोट का, उसके हिसाब से उसको विनर डिक्लेयर किया जाएगा। तो होगा क्या, टोटल नंबर ऑफ कोटा क्या होगा मैं बताता हूं। Total number of valid votes polled divided by one plus one overall one. ये नीचे वन प्लस वन क्यों किया? प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम क्या बोलता है कि जितने भी वोट्स पोल्ड हुए तो टोटल नंबर ऑफ वोट्स आपने ऊपर रख दिए, किसी एक कैंडिडेट की तरफ नहीं, टोटल वोट्स जितने पोल्ड हुए वो आपने ऊपर रख दिए। नीचे जितने लोगों को चुनना है उनका नंबर, अभी यहां पे एक ही प्रेसिडेंट को चुनना है तो आपने एक लिखा, प्लस वन इसको डिवाइड किया और जो कुछ भी निकल के आया उसमें आपने वन जोड़ दिया। तो यहां पे मैं हाइपोथेटिकली बता रहा हूं कि मान लीजिए 100 वोट पोल हुए, 100 वोट परसेंटेज से बात करते हैं, 100 वोट पोल हुए, एक प्रेसिडेंट को चुनना है तो उसमें एक जोड़ दिया तो 100 बाई 2 कितना हो गया 50, और इसमें एक जोड़ दिया तो 51। तो मतलब 50% से एक ज्यादा अगर इतना कोटा मिल जाता है तो उस पर्सन को इलेक्टेड मान लिया जाएगा। एज सिंपल एज that, ठीक है ना। आप बस सिंपल समझिए, total number of votes polled आप समझ ही रहे हो भैया, एक एमएलए की वोट की वैल्यू, एक एमपी की वोट की वैल्यू हमको पता चल चुकी, तो सारे एमएलए की वोट की वैल्यू जोड़ ली, सारे एमपीज की वोट की वैल्यू जोड़ ली, उसको न्यूमरेटर में रखा, नीचे दो रखा और उसको डिवाइड कर लिया तो हम 50% मार्क पे पहुंच गए, उसमें एक जोड़ दिया तो इतने कोटा ऑफ वोट जिसको भी मिल गया वो प्रेसिडेंट बन जाएगा। क्योंकि प्रेसिडेंट की पोस्ट एक ही है यहाँ पे, अगर दो तीन पोस्टों के लिए इलेक्शन हो रहा होता तो बात अलग होती, इसीलिए प्रोपोर्शनल सिस्टम भी इसको बोलना गलत बोला गया। तो ये जो बोलते हैं हम लोग कि जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है by means of proportional representation, by means of single transferable vote, तो ये जो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट है ये भी गलत है, ये मैंने आपको बता दिया। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन क्यों गलत है? क्योंकि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन मेथड को उन जगहों पे अप्लाई किया जाता है जहां पे दो या दो से ज्यादा सीट के लिए इलेक्शन हो रहा हो, और यहां तो केवल एक प्रेसिडेंट की सीट के लिए इलेक्शन हो रहा हो, तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कैसे हुआ? हालांकि वो बोल बच्चन टाइप के क्रिटिसिज्म है कि बस नाम के लिए क्रिटिसिज्म करना है तो कर रहे हैं।
तो भाई आपको इलेक्टोरल कोटा पता चल गया, ठीक है। अब होगा क्या दोस्तों, आपको पता चल गया कि इतना कोटा चाहिए, पांच लोगों ने वोट डाला है, पांच लोग खड़े हैं प्रेसिडेंट की रेस में और सब लोग अपने अपने प्रेफरेंस के हिसाब से सबको वोट दे रहे हैं। तो पहले राउंड ऑफ वोटिंग में क्या होगा दोस्तों कि फर्स्ट प्रेफरेंस देखी जाएगी किसके लिए कितनी कितनी आ रही है, ठीक है ना। तो जो पांच लोग हैं, मान लीजिए पहले वाले को फर्स्ट प्रेफरेंस में मिले तीस परसेंट, दूसरे वाले को फर्स्ट प्रेफरेंस में मिले पंद्रह परसेंट, तीसरे वाले को फर्स्ट प्रेफरेंस में मिले बीस परसेंट, चौथे वाले को फर्स्ट प्रेफरेंस में मिले बीस परसेंट। तो टोटल कितना हो गया, पैंतालीस और बीस, पैंतालीस और चालीस पिचासी, ठीक है ना। फिर पांचवें वाले को मिले पंद्रह प्रतिशत। अभी आप देखो कि सबसे कम कौन है, पंद्रह और पंद्रह। अब यहां पे इतना एग्जैक्ट होता नहीं है, मान लीजिए तीसरे वाले को पच्चीस मिले तो पांचवा वाला दस हो जाएगा, ठीक है ना। तो सबसे कम कौन आया, दस वाला, तो दस वाले को आप एलिमिनेट कर दोगे, समझ रहे ना। तो मतलब ये जो पांच लोग खड़े थे, इन पांच लोगों के लिए फर्स्ट प्रेफरेंस ने कितने लोगों के लिए वोटिंग दी, तो पहले वाले के लिए तीस, दूसरे वाले ने पंद्रह परसेंट, तीसरे वाले ने पच्चीस परसेंट, चौथे वाले ने बीस परसेंट और पांचवें वाले के लिए दस परसेंट। तो अभी दस परसेंट वाला सबसे कम है, तो दस परसेंट वाले को सीधे एलिमिनेट कर दिया गया। और दस परसेंट वालों में जिसने भी फर्स्ट प्रेफरेंस दिया था, मतलब ये जो कैंडिडेट थे ना पांच में से जिसको एक को दस ही परसेंट मिले हैं, तो इस दस परसेंट जिस कैंडिडेट को भी वोट मिले हैं फर्स्ट प्रेफरेंस के, तो ऑब्वियस सी बात है उन लोगों ने जिन्होंने इसको फर्स्ट प्रेफरेंस पे रखा था उन्होंने अपनी सेकंड प्रेफरेंस भी दी थी, अब उनकी सेकंड प्रेफरेंस काउंट की जाएगी।